नमस्कार साथियों, माई cg exam में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको एक पोर्टल के बारे में बताने वाला हूं जो कि कोरोना वैक्सीनेशन जो हो रहा है उससे संबंधित है। ये पोर्टल को कल शाम को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल द्वारा लॉन्च किया गया, ऑनलाइन के माध्यम से लॉन्च किया गया। इस पोर्टल का नाम याद रख लेना, सीजी टीका। ये पोर्टल का नाम है C G टीका dot C G state dot G O V dot in. ये पूरा वेबसाइट का लिंक हो जाएगा, आपको बस ये नाम याद रख लेना है, सीजी टीका। इसके बारे में आप थोड़ा बात करेंगे क्योंकि जो आगामी परीक्षाएं हैं उस आगामी परीक्षा में यहाँ से एक दो क्वेश्चन बन सकता है, एक क्वेश्चन बन सकता है। cgpsc प्री में भी यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, तो इसको ध्यान से देखना। और लास्ट में हम लोग वेबसाइट में चलेंगे और देखेंगे रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस क्या है, ये भी देख लेंगे। अगर अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं है किए हो ना तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। जो भी कुछ नोटिफिकेशन है सब्सक्रिप्शन लेने के बाद मिलते रहता है, तो सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करना। हुआ क्या है, जब से केंद्र सरकार ने ये घोषणा कर दी कि 18 प्लस से 45 लोगों को टीका लगना चालू हो जाएगा इस आयु वर्ग के, तो क्या हुआ, अचानक से जो भी टीकाकरण जहां हो रहा था उस सेंटर्स पे बहुत भीड़ लगना चालू हो गया। इवन मैं, मैं भी जब फर्स्ट डे जब सुना ना कि अब 18 प्लस को लगने वाला है, तो मैं भी सेंटर में गया, फर्स्ट डे ही गया। 10 बजे से स्टार्ट होने वाला था, तो मैं सोचा कि एक घंटा पहले चले जाता हूँ तो शायद लग जाए। जब मैं 9 बजे पहुंचा ना तो स्थिति ऐसा था मेरे सेंटर का कि 9 बजे सब लोग को टोकन मिल चुका था। इससे पहले मतलब लोग 6 बजे से लाइन लगाए हुए थे फर्स्ट डे ना। सोचो ये जागरूक, जागरूक नागरिक है यहाँ के शहरों में, शहरों में ये स्थिति। गांव में तो लोग लगवा नहीं रहे हैं टीका, गांव में इसलिए नहीं लगवा रहे हैं, अलग अलग भ्रांतियां फैली है गांव में कि टीका लगाने से लोग मर जा रहे हैं या ये बीमारी हो जा रहा है, इस वजह से गांव में तो लगवा नहीं रहे हैं, लेकिन शहरों में बहुत भीड़ है। और जब मैं फर्स्ट डे पहुंचा ना तो मुझे तो नहीं लगा। अब मैं सेकेंड डे के लिए ये माइंड सेट किया कि सुबह छः बजे जाना है, सुबह छः बजे जाएंगे तो शायद अपने को टोकन मिल जाए। चालू तो दस बजे के बाद से होता है टीका लगना, लेकिन टोकन जो है, टोकन के लिए जो लाइन है वो सुबह छः बजे लग रहा था। तो मैं सेकेंड डे सुबह छः बजे पहुंच गया। अब सुबह छः बजे पहुंचा तो मैं अपने घर के पास वाले सेंटर में, बिलासपुर से हूँ मैं, तो मैं बिलासपुर के घर के पास वाले सेंटर में सबसे पहले पहुंचा मैं। अब जब वहाँ मैं पहुंचा तो मुझे जब मैं, मैं देख के चौंक गया, क्योंकि लोग पाँच बजे से लाइन लगाए हुए थे। कोई बोला कि हम साढ़े चार से लगाए हैं, तो वहाँ से तो मैं एग्जिट हो गया। फिर एक बिलासपुर में तीन सेंटर था एपीएल वालों का, तो मैं हर सेंटर में छापा मार, छान मारना चालू कर दिया। तो एक सेंटर में पहुंचा ना थर्ड डे, अब तीसरे दिन के बाद बता रहा हूँ, तीसरे दिन जब मैं पहुंचा, तीसरे दिन मैं सुबह लगभग साढ़े पाँच पौने छः तक पहुंच गया था। तब मेरे को साठवें नंबर पे लाइन लगा, सिक्सटीथ पोजीशन मेरा था साठवें नंबर पे। लेकिन उस दिन भी किस्मत खराब, उस दिन केवल पचास लोगों को टीका लगा। तो इस वजह से अब लोग नाराज। जब मैं देखा ना, मैं साठवें नंबर पे लाइन लगा था और मेरे पीछे लगभग चार सौ लोग और लाइन लगे हुए थे, मतलब टोटल उस उस सेंटर में पाँच सौ लोगों की भीड़ थी और कोई सोशल डिस्टेंसिंग का फॉलो नहीं हो रहा था। उस सेंटर में एसडीएम भी आया था और काफ़ी पुलिस भी थे, लेकिन कोई सोशल डिस्टेंसिंग का फॉलो नहीं हो रहा था। तो इस वजह से सरकार ने लेट से ही सही ये पोर्टल लॉन्च किया। अब इस पोर्टल में क्या होगा, आपको ऑनलाइन ऑनलाइन ही आपको टोकन मिल जाएगा। टोकन मतलब आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। अब इस इस पोर्टल के थ्रू ना क्या फ़ायदा क्या है, मैं पहले एक बता दूं फ़ायदा। फ़ायदा ये है कि अब लाइन लगाने की ज़रूरत नहीं है पहला। दूसरा ये, जिस सेंटर में आप लगवाना चाहते हो उस सेंटर में आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। रजिस्ट्रेशन कैसे होगा मैं बताऊंगा, ठीक है। आ, जब केंद्र सरकार ने लॉन्च किया था ना, जैसे ही 18 प्लस को टीका लगेगा अब, तो ये पोर्टल था कोविन ऐप पोर्टल, ये केंद्र सरकार का पोर्टल है पोर्टल है। इस पोर्टल में ही रजिस्ट्रेशन हो रहा था। जब 45 प्लस भी चालू हुआ था तो ही इस पोर्टल के थ्रू ही रजिस्ट्रेशन हो रहा है, ठीक है। लेकिन छत्तीसगढ़ में स्थिति थोड़ी अलग है। यहाँ पर ये कोविन पोर्टल जो है केंद्र सरकार वाला, इसमें 18 प्लस वालों के लिए कोई ऐसी सुविधा नहीं है। उसमें जब मैंने रजिस्ट्रेशन करने का प्रयास किया तो रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाया। तो अब ये एक नया पोर्टल बन चुका है, कल शाम से ये लॉन्च हुआ है। कल शाम को तो ओपन नहीं हो रहा था, अभी देखते हैं ये ओपन होगा कि नहीं होगा, देख लेते हैं, शायद ओपन हो चुका है। आ, शाम में तो नहीं हो रहा था और आज तो टीका लग ही नहीं रहा है क्योंकि टीका खत्म हो चुका है, ठीक। तो अब इसमें मैं आपको बता दूं, इसमें जो लोग गांव से हैं, जिनके पास या जिनके पास मोबाइल नहीं है या इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं है, मोबाइल तो आजकल सबके पास होता है लेकिन कुछ लोगों को उसको चलाना नहीं आता, रजिस्ट्रेशन कैसे करना ये नहीं पता, तो ऐसे हितग्राहियों के लिए ना ग्राम पंचायत मुख्यालय में या नगरीय निकाय निका, निकायों मुख्यालय में या नगर निगम के मुख्यालय में हेल्प डेस्क बैठा के रखा गया है। ये हेल्प डेस्क में क्या होगा, आप जाके यहाँ रजिस्ट्रेशन कर सकते हो और आपको एक डेट मिल जाएगा, इस डेट को इतना बजे जाके आपको टीका लगाना है, ठीक है। तो ये एक बहुत अच्छा प्रयास है, ये इसे स्टार्टिंग में ही करना चाहिए था, तीन चार दिन बाद लॉन्च किया गया, लेकिन चलो ठीक है, बहुत लोगों को लग नहीं पाया अभी। तो इस पोर्टल के थ्रू आपको रजिस्ट्रेशन करना है और ये आज के पेपर में भी आपको छपा है, ये कुछ फ़ायदे जो मैंने बताया वो फ़ायदे इसमें लिखा हुआ है। हाँ, ये जो पोर्टल में जब आप रजिस्ट्रेशन करने जाएंगे ना, तो ये चार कैटेगरी में हो रहा है। पहला कैटेगरी बीपीएल का हो गया, दूसरा अंत्योदय का हो गया, तीसरा एपीएल एपीएल कार्ड वालों का हो गया, और जो फोर्थ कैटेगरी है वो जो फ्रंट लाइन वर्कर है उनको फोर्थ कैटेगरी के थ्रू इसमें ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। इस अभी जैसे मैंने बताया, आप अपने पसंद के अनुसार टीकाकरण केंद्र पर चुनाव कर सकते हैं, अपने अनुसार समय का भी चयन कर सकते हैं, ठीक है। ये फायदा हो जाएगा। अब आपको भीड़ में लाइन नहीं लगाना पड़ेगा, क्योंकि 500-600 लोग तो लाइन लगा रहे हैं 300 टीका के लिए। किसी किसी केंद्र में 300 टीका लग रहा है, किसी किसी केंद्र में 100 टीका लग रहा है। तो मान लो जिस केंद्र में, जैसे मैं बताया सेकंड डे या थर्ड डे जब मैं गया था तो केवल 50 लोगों को टीका लगा और लोग 500 प्लस लाइन लगाए हुए थे सुबह से ना 6 बजे से। तो सोचो क्या कितना वहां पर संक्रमण का खतरा बढ़ गया ऐसे क्षेत्रों पे। तो इन सब से बचाव के लिए ना आपको रजिस्ट्रेशन करना है और भीड़ भाड़ से बचना है, ठीक है। ये चार कैटेगरी है, अंत्योदय, बीपीएल, एपीएल और frontline workers. Frontline workers मतलब जो गवर्नमेंट जॉब करते हैं, जो सब्जी वाले बेचने वाले हैं, उनको भी फ्रंटलाइन वर्कर में डाला गया है। और भी एक इसकी लिस्ट है, आप देख लेना। अब थोड़ा ये जान लो इस पोर्टल को बनाया किसने है। तो छत्तीसगढ़ के जितने भी पोर्टल्स होते हैं अधिकतर उसको चिप्स बनाती है। चिप्स का फुल फॉर्म है छत्तीसगढ़ इंफोटेक प्रमोशन सोसाइटी, ये याद रख लेना। चिप्स इसका हेडक्वार्टर रायपुर में है, ठीक है। ये चिप्स ने बनाया है। अब चलो देख लेते हैं रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। रजिस्ट्रेशन करने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, C G टीका dot C G state dot G O V में जाना पड़ेगा। सीधा जाना और सी जी टीका ये सर्च कर लेना। सी जी टीका सर्च करोगे ना तो कोई ना लिंक तो सामने आ ही जाएगा, ये सामने लिंक मिल जाएगा आपको। इसको क्लिक करके सीधा एंट्री कर लेना। ये इस प्रकार पहुंच गए। फिर उसके बाद कहाँ जाना है आपको, यहाँ पहुंचने के बाद ये राइट में देखो, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा पंजीकरण करें, यहाँ पर, यहाँ पर जो हमारे स्वास्थ्य मंत्री हैं उसके जस्ट ऊपर में आपको पंजीकरण करें, ये क्लिक कर लेना। पंजीकरण करने के बाद यहाँ पर आपको जिला चुन लेना है, किस जिले से हैं आप, जिस भी जिले से हैं वो जिला सेलेक्ट कर लेना। जैसे मैं बिलासपुर कर दिया। फिर ग्रामीण शहरी, शहरी है तो शहरी, ग्रामीण है तो ग्रामीण, नगर चुन लेना, नगर निगम में आता है कि नगर पालिका, तो नगर निगम में आता है, नगर निगम चुने, बिलासपुर ही नगर निगम में। वार्ड चुन लेना, कौन से वार्ड में है, जिस भी वार्ड से हो आप वो वार्ड चुन लेना। मैं कोई सा भी एक चुन लेता हूँ। फिर अपना पूरा नाम डाल लेना, यहाँ पर पूरा नाम डालना है, यहाँ पर लिंक चुन लेना, जन्म का वर्ष चुन लेना, प्रथम डोज है, ऑब्वियसली प्रथम डोज होगा तो प्रथम डोज क्लिक कर लेना, मोबाइल नंबर डाल देना यहाँ पर, ठीक। और रजिस्ट्रेशन का प्रकार, रजिस्ट्रेशन के प्रकार में क्या होगा, अब अंत्यो, अंतो आपके पास कौन सा कार्ड है, अंत्योदय कार्ड है, बीपीएल कार्ड है, फ्रंट लाइन कार्ड है या एपीएल कार्ड है, जो भी कार्ड है उसको क्लिक कर लेना। अगर अंत्योदय है तो अंत्योदय में क्लिक कर लेना, उसके बाद दर्ज कर लेना, बस खत्म। ये है प्रोसेस छोटा सा रजिस्ट्रेशन करने का, बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। और इसे चिप्स ने बनाया है, यहाँ पर दिख रहा है आपको उसका लोगो, चिप्स का लोगो, ठीक है। ये चिप्स का वेबसाइट तो खुल नहीं रहा है, ठीक है, कोई नहीं। तो ये सिंपल सा प्रोसेस है, और एक चीज़ और बता दूं, ये थोड़ा लो लेट ही सही, लेकिन अब लोगों को राहत मिलेगी इससे, है ना। राहत तो मुझे भी मिलेगी। अब अब यहाँ से मैं रजिस्ट्रेशन करूँगा, जब डेट मिलेगा, जिस दिन डेट मिलेगा उस दिन जाके बिना भीड़ भाड़ सोशल डिस्टेंसिंग के साथ ये लगा दूंगा। और सबसे मैं अनुरोध करूँगा आप सब भी टीका लगवाएं, और जो ग्रामीण वर्ग से हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं, वो तो समझा सकते हो अपने घर वालों को, अपने आसपास वालों को, क्योंकि गांव वाले तो बिल्कुल ही कतर रहे हैं कि लगाएंगे ही नहीं टीका। ठीक है, तो जब तक टीका नहीं लगेगा तब तक कोरोना कैसे ख़त्म होगा। सब लगवाइए और सोशल डिस्टेंसिंग का ज़रूर फॉलो करें, है ना, मास्क ज़रूर पहनें।